नमस्कार, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं YouTube की तरफ से आपके भी पास कुछ इस तरीके का मेल आया है। अब ये मेल किन किन के पास आया होगा, जैसे कि अगर आप एक YouTube की एप्लीकेशन चलाते हैं या फिर आपका एक YouTube पर चैनल है तो आपके पास इस तरीके का मेल देखने को मिल सकता है। अब इस मेल में क्या-क्या बताया गया है, जैसे कि आपको यहाँ पर ऊपर में देखने को मिल रहा है YouTube term of service community guidelines, यानी कि आपको इनकी जो सर्विस है, टर्म एंड कंडीशंस है, वो आपको यहाँ पर माननी होंगी। इसी के साथ में जो इनकी Community Guidelines है उन्हें आपको यहाँ पर फॉलो करना होगा। इसी के साथ में प्राइवेसी एंड पॉलिसी, जो कि इनके रूल्स और नियम है, वो आपको यहाँ पर इनकी जो शर्तें हैं वो माननी ही होंगी। अगर आप यूट्यूब या फिर यूट्यूब पर आपका चैनल है और यूट्यूब की आप एप्लीकेशन यूज करते हैं तो आपको यूट्यूब की एप्लीकेशन यूज करने के लेकर या फिर आप यूट्यूब से पैसे कमाते हैं तब भी आपको इनकी Community Guidelines है, इनके सारी शर्तें आपको माननी ही होंगी। अब आपको इसमें क्या-क्या देखने को मिल रहा है वो भी चलिए हम जान लेते हैं। जैसे कि ये रिक्वायरमेंट करते हैं कि जो भी टर्म एंड कंडीशंस यानी कि जो पॉलिसी है वो आपको यहाँ पर फॉलो करना चाहिए, जो कि इनके कानूनी जो कि डॉक्यूमेंट है, ठीक है, तो वो आपको यहाँ पर नियम और शर्तें माननी ही होंगी। अगर आप ऐसा कुछ भी नहीं करते हैं और इनकी जो पॉलिसी है उसके खिलाफ जाते हैं तो जो आपकी वीडियो है या फिर थंबनेल है या फिर लिंक है या फिर कोई अन्य कोई सामग्री है यूट्यूब पर, ठीक है, तो वो आपकी हटा दी जाएगी। और इसी के साथ में अगर आपका एक यूट्यूब चैनल है और आप यूट्यूब चैनल से अर्निंग करते हैं, ठीक है, आपको यहाँ पर मोनेटाइजेशन पॉलिसी भी बताई गई है, जो कि अगर आप एक इंडिया में हैं और इसी के साथ में टेक्नोलॉजी या फिर डिजिटली या फिर कुछ भी मीडिया, कुछ भी रूल से रिलेटेड या फिर कोड से रिलेटेड आप यहाँ पर किसी को बता रहे हैं या फिर आप किसी को यहाँ पर नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो आपकी वीडियो सही, चाहे आपकी वीडियो पर थंबनेल सही या फिर आप किसी की इस तरीके से गुमराह कर रहे हैं लिंक के द्वारा, ठीक है, तो वो लिंक वहां पर डाले जा रही है और इसी के साथ में वो लिंक गलत हो सकती है। अपना मुद्रीकरण के लिए खो देंगे, यानी कि अपने चैनल को यहाँ पर खो देंगे, ठीक है, तो आपको ऐसा बिल्कुल कुछ भी करना नहीं है। इसी के साथ में आपको यहाँ पर ये वॉलेशन बताया गया है, जैसे कि यूट्यूब Community Guidelines की कुछ रूल्स होते हैं और आप उन रूल्स को नहीं मानते हैं या फिर आप उन पर वीडियो बना देते हैं, तो ऐसे में यह है कि जो यूट्यूब टीम है वो आपकी वीडियो को यहाँ पर टर्मिनेट यानी कि बंद कर देता है और इससे यह है कि जो आपकी वीडियो नहीं चलती है और आपको Community Guidelines स्ट्राइक मिल जाती है। Community Guidelines स्ट्राइक अलग होती है और कॉपीराइट स्ट्राइक अलग होती है, ठीक है। इसी के साथ में टेक डाउन नोटिस अलग होता है। इस पर मेरी पहले ही वीडियो बनी हुई है तो वो वीडियो को आप देख सकते हैं और मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया है कि आखिर इन तीनों में क्या-क्या अंतर होता है, किस-किस तरीके से काम करती हैं ये, Community Guidelines, ठीक है। तो दोस्तों ये video में सिर्फ एक चेतावनी दी गई है कि आपको हर साल यानी कि एक साल में एक बार इस तरीके का मेल आना ही है। इससे यह है कि आपको ये पता चलेगा कि हाँ यूट्यूब Community Guidelines इस तरीके की हैं और आपको इन्हें फॉलो करना ही होगा, ठीक है। तभी आप यूट्यूब एप्लीकेशन को या फिर आप यूट्यूब पर चैनल है और मोनेटाइजेशन है तब आप उसका बेनिफिट ले सकते हैं। अगर आप इनके नियम अनुसार नहीं चलेंगे तो आपको यहाँ पर डायरेक्टली यूट्यूब से हटा दिया जाएगा। तो दोस्तों video अगर आपको अच्छी लगी video को लाइक कर देना, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर देना और आपके मन में फिर भी किसी प्रकार का कोई सवाल है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video.